अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Adobe Illustrator के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको सिखाऊंगा कि स्क्रिप्ट कैसे यूज़ करते हैं। There are so many scripts जो कि हम Adobe Illustrator के साथ यूज़ करके बहुत सारे यूनिक फंक्शंस यूटिलाइज़ कर सकते हैं या बहुत सारे टास्क कर सकते हैं। सो, बहुत सारे लोगों ने स्क्रिप्ट्स बनाए, तो उनमें से मैं एक स्क्रिप्ट का यूज़ जो अक्सर मैं करता हूँ abstract आर्ट बनाने के लिए, वो मैं आज आपको बताऊंगा। प्लस आपको बताऊंगा वो स्क्रिप्ट कैसे इंस्टॉल करनी है और उसको यूज़ कैसे करना है। थोड़ा सा मैं आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ स्क्रीन के ऊपर। इस शेप, ये चार शेप्स हैं और अगर हम वो स्क्रिप्ट चलाएं तो इस एक स्टार शेप के साथ वो इस तरह फिल हो जाती है। ठीक है जी। स्क्रिप्ट का नाम मेरी फिलिंगर है, यानी ये फिलिंगर फिल कर देती है उन ऑब्जेक्ट्स को। जैसे ये कलरफुल है, अगर रिज़ल्ट आपको थोड़ा कलरफुल चाहिए तो ये देखें जी मैंने लेटर के साथ किया है और ये आपका रिज़ल्ट है। और किसी भी शेप के साथ आप ये चीज़ कर सकते हैं। और स्पेशली अगर कोई इस किस्म का लोगो डिज़ाइन करना हो, आ, वैसे तो इतना कॉम्प्लिकेटेड लोगो नहीं बनाना चाहिए, बट अगर करना हो तो बहुत ज़बरदस्त हम चीज़ क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, सो इसलिए मैंने सोचा कि आपको आज स्क्रिप्ट के बारे में बताया जाए। तो चलें जी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आ, मैं आपको बता दूं कि स्क्रिप्ट कैसे इंस्टॉल करनी है और उसके बाद मैं फिर बताऊंगा कि वर्क कैसे करती है। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा जी, वो जाके आप डाउनलोड कर लें। तरीका बहुत सिंपल है। लिंक ओपन करेंगे, यहाँ पर आपने जाना है कोड के ऊपर क्लिक करना और डाउनलोड जिप कर लेनी है। ठीक है जी, जैसे ही डाउनलोड जिप करेंगे आपके डाउनलोड्स में या जहाँ भी आप इसको सेव करेंगे वहाँ पर एक फोल्डर आ जाएगा, जिप फोल्डर, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर देखें illustrator script master, double click करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने ढूंढनी है फिलिंगर के नाम की स्क्रिप्ट। राइट क्लिक करेंगे इसको और कॉपी कर लेंगे। ठीक है जी, कॉपी करने के बाद अब आपने जाना है सी में या जहाँ पर आपने अपना अडोबी इंस्टॉल किया होगा। आ, मेरा प्रोग्राम फाइल्स में सी में अडोबी और यहाँ पर Adobe Illustrator और यहाँ पर presets and then obviously E N U S यानी जो है इंग्लिश यू एस और स्क्रिप्ट्स, और यहाँ पर आके हम पेस्ट कर देंगे। ठीक है जी, पेस्ट करके यहाँ पर यह फाइल आ गई है। अब आपने अपना illustrator रीस्टार्ट करना है। ठीक है जी,
Few moments later.
Illustrator restart करने के बाद आपने न्यू फाइल लेनी है और कोई भी चार पाँच छः जितनी भी आप शेप्स बनाना चाहते हैं, ऐसी जैसे मैंने बनाई हुई हैं, वो शेप्स बनाकर आप जो हैं उनको ग्रुप कर लें। ठीक है, ये मेरे पास जितनी भी शेप्स हैं ये सारी एक्सपैंडेड हैं। मसलन ये मैंने स्ट्रोक से स्टार स्टार बनाया है और इसको भी मैंने ऑब्जेक्ट में जाके एक्सपैंड किया हुआ है। ठीक है, इस सारे को मैंने एक्सपैंड किया हुआ है। वहाँ पे फिल एंड स्ट्रोक को ओके कर दें एंड then आप इसको ग्रुप कर दें और उसके बाद ही हम अपनी मेन शेप बनाएंगे। ठीक है, मेन जिसको आपने कन्वर्ट करना है इन सा, इस सारी शेप से फिल करना है उसी फॉर्म में। ठीक है, मेरे पास ये स्टार है, जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, उन दोनों को आपने सेलेक्ट करना है। याद रखिएगा इसको ग्रुप करना है, फिर आपने ये स्टार बना लेना है एंड then file script, और यहाँ पर आपके पास ये फिलिंगर है। बाकी स्क्रिप्ट्स भी हैं लेकिन वो फिर आपको नेक्स्ट किसी ट्यूटोरियल में बताऊंगा, बट ये मज़ेदार था इसलिए मैंने फिलिंगर का बताया आपको। यहाँ पर आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी डिफरेंट, आप यही फॉलो कर सकते हैं या पैटर्न चेंज करके आप देखते रहेंगे। इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं लेके जाऊंगा। सो, यहाँ पे आप मैक्स मैंने टेन इसमें आइटम्स की हुई हैं और उसके बाद जो है ये मिनिमम टू है, ठीक है। ये हमारे पास साइजेस हैं, आ, कितने परसेंट कम करना है, कितने परसेंट ज़्यादा करना है साइज़, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं वैरायटीज ऐड करने के लिए साइजिंग की। तो इसके दरमियान कितना डिस्टेंस हो, मैंने ज़ीरो रखा है क्योंकि ऑलरेडी उनके काफ़ी दरमियान मैंने डिस्टेंस रखा हुआ है। और यहाँ पर जो रीसाइज वैल्यू वो सेवेंटी मैंने रखी हुई है, ठीक है जी। यहाँ पर रोटेशन मैं रैंडम रखूँगा and if you want to change on any angle तो आप यहाँ पे बाय वैल्यू भी कर सकते हैं, the item to fill the top one. And यहाँ पर आपने group all items after executing, ठीक है, जो चीज़ आपके पास आएगी वो ग्रुप्ड होगी, रैंडम आइटम्स हो जाएंगे। और यहाँ पर remove the item to fill after excluding, यानी ये जो ओरिजिनल आपका आर्ट है जो नीचे आप uh, जिसको फिल करने वाले हैं वो डिलीट हो जाएगा। ये आपकी चॉइस है, अगर आप टिक मार्क करना चाहते हैं, उसको चाहते हैं कि वो डिलीट हो जाए तो ठीक है, अदरवाइज उसको वैसे ही रखें और ओके प्रेस कर दें। It will take few seconds और ये आपका जो है फिलअप हो जाएगा। सही। अब मैं आपको किसी लेटर के ऊपर करना चाहते हैं, if you want to add to some letter mark या किसी लेटर के ऊपर करना चाहते हैं तो वो भी बहुत आसान है। आपने कोई भी आ, अपना लेटर लिख लेना है, you can put the different colour. जैसे मैं डबल क्लिक करके ये एक शेप्स बनाई है, I go with the red और मे बी सियान और सी कलर, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक और चेंज कलर करते हैं, लाइक येलो कर लेते हैं। ये तीन कलर्स मैंने ऐड कर दिए हैं और इसके अलावा इनको आपने सेलेक्ट कर लेना है। अच्छा, इसको पहले आपने शेप में कन्वर्ट करना है। टेक्स्ट को राइट क्लिक करेंगे, क्रिएट आउटलाइंस, और उसके बाद एक दफ़ा राइट क्लिक करके अनग्रुप करना है। ये आपने तब तक करना है जब तक आपके पास ये अनग्रुप ख़त्म नहीं हो जाता। सो, अब जो है हम इनको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली ये ग्रुप है और ये आपका एस पड़ा हुआ है या जो ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है। फाइल के मेन्यू में जाएंगे, उसी तरह स्क्रिप्ट चलाएंगे और फिलिंगर के ऊपर क्लिक करेंगे। जो भी आपने साइज़ वगैरह देखने हैं, जो भी आपने सेटिंग करनी करके सिंपली ओके प्रेस कर देना है। It will take few seconds. तो ये मैजिक आपका हो जाएगा और आपके सामने रिजल्ट मौजूद है। It's looking amazing and you can put many colours. और नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूँगा एक ऐसी स्क्रिप्ट है जो आपके रैंडम कलर जनरेट करती है आपके ऑब्जेक्ट्स के अंदर, तो वो भी बहुत ज़बरदस्त ट्यूटोरियल होगा। अब इन शेप्स को यूज़ करते हुए we can create different objects और उन ऑब्जेक्ट्स को हम डिफरेंट मार्केट प्लेसेस पे भी सेल कर सकते हैं। कैसे करना है ये आपकी क्रिएटिविटी है। और अगर आप कुछ डिज़ाइन करें इस चीज़ से तो let me know in the comments और maybe you can tag me on Instagram. और इंस्टाग्राम पर टैग करने के बाद एक्चुअली लोग क्या करते हैं, सेम बना लेते हैं। सेम ना बनाया करें, आप अपने पोर्टफोलियो की चीज़ें कलेक्ट किया करें ताकि यूनिक रहे काम और आपको इन फ्यूचर काम मिल सके। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है, या आप कह सकते हैं कि अगर आप मुझे मेंटर मानते हैं तो एक उस्ताद की बात मान लें कि जो भी काम सीखते हैं थोड़ा यूनिक करके फिर सीखा करें, कुछ अपनी ट्राई किया करें, उसमें से कुछ अपना मसाला ऐड किया करें, वो डिश तैयार करके आप प्रेजेंट करा करें लोगों को या अपने कस्टमर्स को, वो ज़्यादा मज़ेदार चीज़ बनेगी। ठीक है जी। सो आज के लिए इतना ही था। स्क्रिप्ट ट्राई करें, इंजॉय करें, और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। And if you are watching this video first time, you can subscribe me on my channel. And thank you so much for watching. Take care. Allah Hafiz.